Welcome you to Let's Crack It with Abhishek Gupta. तो ये है daily current affairs sixteen and seventeen of April के। अभी आज एटीन ऑफ APRIL है, इसके भी आने वाले हैं। तो पहले आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद जो नेक्स्ट जो CURRENT AFFAIRS हैं वो भी आ जाएंगे, एटीन के भी आ जाएंगे, तो इनको जरूर देख लीजिएगा। डेली CURRENT AFFAIRS आप डेली देखते रहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चाहे आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, सभी एग्जाम्स में ये पूछे जाते हैं। चाहे आप Lower pcs की तैयारी कर रहे हो, Upper pcs की तैयारी कर रहे हो, चाहे UPSC की तैयारी कर रहे हो, जिस भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं आप उसको, उसके लिए ये ज़रूर पढ़ते रहिएगा, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस बताना चाहूँगा, अगर आपने Lers crack it with Abhishek Gupta का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ साथ Lers crack it with Abhishek Gupta का free telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, इसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वगैरह सब यहीं पे आते हैं। और गाइस बताना चाहूँगा, जो स्टूडेंट्स Lower pcs Mains की प्रिपरेशन कर रहे हैं, FRO Mains की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उन सब के लिए Test Series और जितना भी फुल प्रिपरेशन बैच है वो चल रहा है। डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस हो रही है, एसे राइटिंग प्रैक्टिस हो रही है, तो आप उसको बहुत ज्वाइन कर सकते हैं और उससे आप बहुत बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। और जो स्टूडेंट चाहते हैं कि उनको डेली CURRENT AFFAIRS की पीडीएफ मिल जाए और उनको ये नोट्स ना बनाने पड़े, तो वो मुझे seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं, कर, कर सकते हैं। और ये जो डेली CURRENT AFFAIRS की जो पी डी एफ्स हैं ये आप वहाँ पे ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सिक्सटीन और सेवनटीन APRIL के जो CURRENT AFFAIRS हैं। तो देखिए, सेंटर ने एक्सपेक्ट किया है कि पिलग्रिम रश होने वाला है अमरनाथ श्राइन पे, यानी कि जो अमरनाथ धाम है तो वहाँ पे भारी, भारी मात्रा में उनको उम्मीद है कि श्रद्धालु आने वाले हैं, उसके रजिस्ट्रेशन खुल चुके हैं। तो अमरनाथ यात्रा कहाँ पे होती है? जम्मू कश्मीर में होती है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद यात्रा जो होती है वो दो रास्तों से चलती है, एक तो पहलगाम से चलती है अनंतनाग ज़िले से, और दूसरी बालटाल से चलती है गंदरबल डिस्ट्रिक्ट से। तो ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है कि ये चीज़ें आप दोनों देख लीजिएगा। उसके बाद आता है कि आईएमडी ने, यानी कि जो भारत का मौसम विभाग है, उसने ये प्रेडिक्ट किया है, ये फोरकास्ट किया है, ये भविष्यवाणी की है कि मानसून इस साल नॉर्मल रहेगा, यानी ठीक ठाक बारिश होगी और एल नीनो नहीं है। मैंने पिछली बार आपको बताया था कि एल नीनो क्या होता है। एल नीनो ये होता है जिसके वजह से साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में ज़्यादा बारिश होती है और भारत सूखा रह जाता है। तो एमईटी डिपार्टमेंट ने, यानी कि जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, यानी कि मौसम विभाग है, उसने सत्तासी सेंटीमीटर कर दिया है long period average. Long period average यहाँ पे कितना होता है? पचास साल का एक पीरियड माना गया है और उस पचास साल में देखा जाता है कि उस पचास साल में कितनी बारिश हो रही है। तो सत्तासी सेंटीमीटर बारिश की उम्मीद है लॉन्ग पीरियड एवरेज के हिसाब से। पहले ये नवासी हुआ करती थी, फिर ये अठासी हो गई और इस साल इसको अपडेट करके सत्तासी कर दिया गया। ये भी आगे हम पढ़ेंगे, उसमें समझ में आएगा आपको। जो एजेंसी है भारत की, उसने कहा है कि निन्यानवे परसेंट जो है लॉन्ग पीरियड एवरेज का बारिश होने की उम्मीद है कि इंडिया जो है वो ninety nine percent long period average, long period average कितना है, सत्तासी कर दिया गया है। पहले ये नवासी हुआ करता था, दो हज़ार अठारह में इसको चेंज करके नवासी से अठासी कर दिया गया। और जो पीरियोडिक अपडेट था दो हज़ार बाईस का, दो हज़ार बाईस में इसको अपडेट करके कितना कर दिया गया, अठासी से सत्तासी। और कहा जा रहा है कि सत्तासी सेंटीमीटर का निन्यानवे परसेंट जो बारिश होगी वो भारत को रिसीव होगी। एक मानसून को हम नॉर्मल मानसून कब कहते हैं, कब हम कहेंगे कि एक सामान्य मानसून है? तो बारिश जब जो लॉन्ग पीरियड एवरेज है, लॉन्ग पीरियड एवरेज है मान लेते हैं सत्तासी सेंटीमीटर, तो सत्तासी सेंटीमीटर का छियानवे परसेंट से लेके एक सौ चार प्रतिशत के बीच में अगर बारिश होती है तो हम उसको मानेंगे कि नॉर्मल मानसून हुआ है। यानी सत्तासी परसेंट का आप छियानवे परसेंट निकालें, सत्तासी सेंटीमीटर का आप छियानवे परसेंट निकालें और सत्तासी सेंटीमीटर का आप एक सौ चार परसेंट निकालें, तो इस बीच में जो रेंज आएगी इसको आप कहेंगे कि ये लॉन्ग पीरियड एवरेज का यानी कि एवरेज बारिश हुई है भारत में। 89 सेंटीमीटर एवरेज। अब ये 89 सेंटीमीटर एवरेज कैसे हुआ था? ये 50 साल के एवरेज के बेसिस पे होता है। तो 1951 से लेके 2000 तक का जो 50 साल था इसमें 89 सेंटीमीटर था। उसके बाद 88 सेंटीमीटर हुआ 1961 से लेके 2010 तक का, और अब जो 87 हुआ वो हुआ 1971 से लेके 2020 तक का। तो इस 10-10 साल के पीरियड पे ये चेंज करते जाते हैं। तो लगातार बारिश की क्वांटिटी घटाते जा रहे हैं मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, तो इससे ये समझ में आता है कि बारिश होना कम हो गया है। तो जो भी अपने आप में एक बहुत ही चिंताजनक विषय है कि बारिश कम हो रही है और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। नेक्स्ट देखें जी एस टू में अगर हम देखें तो एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट साइन हुआ है चाइना के बीच में और सोलोमन आइलैंड्स के बीच में। सोलोमन आइलैंड एक देश है, एक आइलैंड है पैसिफिक ओशन में। तो इन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है और ये जो एग्रीमेंट है ये सोशल मीडिया के थ्रू लीक हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो सोलोमन आइलैंड्स है ये किसका पार्ट है, ये मेलानेशिया ग्रुप ऑफ आइलैंड्स का पार्ट है। देखिए अगर आप प्रशांत महासागर देखेंगे तो आप पाएंगे कि वहाँ पे मेलानेशिया, पोलिनेशिया, फ्रेंच पोलिनेशिया है ना, माइक्रोनेशिया, ऐसे कई कई सारे ग्रुप्स हैं। उसमें से जो मेलानेशिया ग्रुप ऑफ आइलैंड है पैसिफिक में, वहाँ पे सोलोमन आइलैंड्स है। और ये पपुआ न्यू गिनी और वनातो ये दो देश हैं। पपुआ न्यू गिनी एक कंट्री है और ये जो वनातो है ये कंट्री है, तो उसके बीच में सोलोमन आइलैंड्स है। The island which are initially controlled by the British Empire. देखिए जो ये जो द्वीप था, जो आइलैंड था सोलोमन आइलैंड, ये पहले ब्रिटिश एम्पायर के पास हुआ करता था, यानी जो ब्रिटिश एम्पायर था उसके अंडर हुआ करता था ड्यूरिंग द कॉलोनियल एरा। उसके बाद ये फिर जर्मनी के पास गया, उसके बाद फिर ये जापान के पास गया और वापस से यूके के पास चला गया after the Americans took over the island from the Japanese during World War Two. यानी जब अमेरिकन्स ने इस आइलैंड को जापान से ले लिया वर्ल्ड वॉर टू के बाद, उसके बाद वापस से ये आइलैंड कहाँ चला गया, यूनाइटेड किंगडम के पास चला गया। The island became independent in 1978। Important बात यह है कि सोलोमन आइलैंड्स एक आज़ाद देश हुआ 1978 में, to became a constitutional monarchy, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गया अंडर द ब्रिटिश क्राउन। तो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब ये हुआ कि अब सोलोमन आइलैंड का जो प्रधानमंत्री होगा वो तो वहीं का आदमी होगा, वहीं का सोलोमन आइलैंड का ही नागरिक होगा और वहीं से चुना जाएगा। लेकिन अगर हम प्रेसिडेंट की पोस्ट कहें या टॉप पोस्ट कहें वहाँ की, तो वो कौन हो गया, वो ब्रिटिश का क्राउन हो गया। यानी जो ब्रिटिश में रानी बैठती है, ब्रिटेन में रानी बैठती है, वो ही, यानी कि वहाँ पे जितने भी काम होंगे वो उसी के नाम पे होंगे। With a parliamentary system of government, और वहाँ पे सोलोमन आइलैंड्स में एक पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट बना दी गई। Nevertheless its inability to manage domestic ethnic conflicts led to close security relations with Australia. अब देखिए बात क्या हुई कि सोलोमन आइलैंड से कंट्री तो बन गया, लेकिन वहाँ पे जो अंदर के इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट जो थे, यानी कि जो अंदरूनी जो तनाव थे लोगों के बीच में, वो वहाँ पे बहुत बढ़ते रहे। इसके वजह से उसने सिक्योरिटी रिलेशन बनाए किसके साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ही आप देखेंगे साउथ पैसिफिक में, दक्षिण प्रशांत महासागर में सबसे बड़ा जो देश है वो वही है, और आसपास के जितने भी छोटे छोटे देश हैं उन सबको सिक्योरिटी प्रोवाइड करना कौन करता है, ऑस्ट्रेलिया ही करता है। तो which is the traditional first responder to any crisis in the South Pacific. माना जाता है कि जब भी साउथ पैसिफिक में कोई भी दिक्कत होगी तो सबसे पहले रिस्पॉन्ड कौन करेगा, ऑस्ट्रेलिया रिस्पॉन्ड करेगा।
Solomon Islands had cultivated strong ties with Taiwan. Solomon Islands ने ताइवान के साथ बहुत अच्छे ट्रेडिशन बनाए, बहुत बहुत अच्छे कल्चर बनाए, अपने रिलेशंस बनाए, which ended with the emergence of the current government in Honiara. Honiara जो है वो कैपिटल है सोलोमन आइलैंड्स की। तो हाल फिलहाल जो इस टाइम पे प्रेजेंट सरकार है सोलोमन आइलैंड्स की, उसने ताइवान के साथ अपने रिश्ते ख़त्म कर दिए हैं। क्यों ख़त्म कर दिए हैं? क्योंकि ताइवान को चाइना अपना पार्ट मानता है। चाइना मानता है कि ताइवान हमारा हिस्सा है, लेकिन ताइवान कहते हैं नहीं, हम अलग से एक देश हैं। तो अब चाइना जिसको भी सपोर्ट करता है, जिसको भी फाइनेंशियल एड देता है, चाइना उसके सामने ये कंडीशन रखता है कि अगर मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ तो तुम्हें ताइवान से रिश्ते सब ख़त्म करने होंगे और मानना होगा कि ताइवान चाइना का एक अभिन्न अंग है, चाइना से अलग नहीं है। तो 2019 में जो नई सरकार थी, जो उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थे मनासे सोगवारे, उन्होंने ताइवान को स्विच कर दिया चाइना के साथ, यानी कि ताइवान के साथ रिलेशन ना बना के चाइना के साथ रिलेशन बना रहे हैं। This was supposedly after Beijing offered half a billion US dollar in financial aid. उन्होंने हाफ अ बिलियन, यानी आप कह सकते हैं कि 50 मिलियन, आप कह सकते हैं जिस तरह से भी आप इसको कैलकुलेट करेंगे कि 50 करोड़ अगर हम देखें कि 50 crore US dollars financial aid में दिए, ये 5 गुना थे जब तक ताइवान ने पिछले 2 दशकों में खर्च करे। पिछले 2 दशकों में जितना पैसा ताइवान ने खर्च किया सोलोमन आइलैंड्स को डेवलप करने के लिए, उतना एक साथ चाइना ने दे दिया सोलोमन आइलैंड्स को। तो इस वजह से सोलोमन आइलैंड्स ने ताइवान के साथ रिश्ता ख़त्म कर दिया, देखिए पैसों के लिए हो रहा है, और चाइना के साथ रिलेशन बना लिया। The Pacific Islands are among the few regions in the world where China has competition from Taiwan for diplomatic recognition. तो पैसिफिक आइलैंड्स जो हैं, जो पैसिफिक कंट्रीज़ हैं, पैसिफिक ओशन की जो कंट्रीज़ हैं, वो एक ऐसा एरिया है जहाँ पे चाइना बहुत ज़्यादा कंपटीशन में है किसके साथ? ताइवान के साथ, या दूसरे for diplomatic recognition, diplomatic recognition के लिए, डिप्लोमेटिक रिलेशन के लिए। China considers Taiwan to be renegade territory awaiting reunification. तो चाइना मानता है कि ताइवान अपने आप में एक ऐसी ही टेरिटरी है और उसको चाइना के साथ वापस रीयूनाइट होना है। Opposes its recognition as an independent state on the international stage. और अगर कोई भी देश उसे इंडिपेंडेंट स्टेट के रूप में मानता है, तो इसलिए अगर ताइवान को कोई भी मानता है कि वो एक इंडिपेंडेंट स्टेट है इंटरनेशनल स्टेज पे, तो चाइना हमेशा उसका अपोज करता है। तो any country which has to officially establish relations with China will have to break diplomatic ties with Taiwan. तो अगर किसी देश को चाइना के साथ संबंध बनाने हैं, चाइना के साथ उसको अगर अपने रिलेशंस बनाने हैं, तो उसको ताइवान के साथ रिलेशंस सब खत्म करने होंगे। तो Solomon Islands was one among the six Pacific island states which had official bilateral relations with Taiwan. तो छः देश हुआ करते थे, जिसमें से सोलोमन आइलैंड्स भी एक वो देश हुआ करता था जिसका ताइवान के साथ बायलैटरल रिलेशन था, जो कि सोलोमन आइलैंड ने ख़त्म कर दिया है। साथ साथ 2019 में सोलोमन आइलैंड्स के साथ साथ किरीबाती भी एक देश है, किरीबात आप इसको कहेंगे आई साइलेंट है, तो किरीबात भी एक देश है जिसने अपना एलिगेंस जो है वो चाइना के साथ कर दिया है और उसने भी ताइवान के साथ अपने संबंध जो है वो ख़त्म कर दिए। तो अब सिर्फ चार देश बचे हैं पैसिफिक ओशन में, साउथ पैसिफिक ओशन में या माइक्रोनेशिया ग्रुप ऑफ आइलैंड्स में, जो जिनके टाइज़ हैं ताइवान के साथ, और ये वो कंट्रीज़ हैं जिनका यूएस के साथ आप कहेंगे तो बहुत अच्छा रिलेशन है, और यूएस के ही अंडर ये आ रहे हैं एक तरीके से। तो group of islands which are under the control of the US, तो यूएस के अंडर, अंडर कंट्रोल है, इस वजह से इनका रिलेशन ताइवान के साथ अच्छा है। The small Pacific Island states act as potential vote banks for mobilizing support for the great powers in international fora like the United Nations. अब देखिए जो छोटे छोटे देश हैं ये क्या मदद करते हैं बड़े देशों की। अब देखिए हर देश की वोट की वैल्यू एक ही है, चाहे वो चाइना हो चाहे वो सोलोमन आइलैंड्स हो। अगर यूनाइटेड नेशंस में आप कोई भी वोटिंग करवाते हैं, किसी भी इशू पे, किसी भी मुद्दे पे अगर वोटिंग होती है, तो ये छोटे छोटे देश आप जितने भी अपने जिनके जितने भी कंट्रीज के साथ आप चाहेंगे, मैं ऐसा कहना चाहूँगा कि जितना भी कंट्रीज के साथ अपनी फ्रेंडशिप आप बना के रखेंगे अच्छी, तो ये अगर आपके फेवर में वोट करेंगे तो आपको इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा आपके रिजोल्यूशन पे जो भी आप यूनाइटेड नेशंस में चलाना चाह रहे हैं। अब देखिए नेक्स्ट आता है कि सोवरेन डेट क्राइसिस चल रहा है श्रीलंका में। अब देखिए श्रीलंका की इस टाइम सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, श्रीलंका में बहुत ज़्यादा परेशानियाँ चल रही हैं, वहाँ पे लोग भूख मर रहे हैं और वहाँ पे बिल्कुल भी खाना या पानी नहीं है लोगों के लिए। तो वहाँ पे सोवरेन डेट क्राइसिस हो गया है। सोवरेन डेट का क्या मतलब होता है कि जो सोवरन है, सोवरन देखिए क्या होता है, एक कंट्री में सोवरन कौन है यानी संप्रभु कौन है, तो सोवरन होते हैं वहाँ के लोग। वहाँ के लोगों को में से चुन के कौन आती है, सरकार चुन के आती है। तो सरकार क्या करती है, काम करने के लिए उधार लेती है, चाहे वो अपने ही खुद के मार्केट से उधार उठाए, चाहे दूसरे देशों से, बाहर के देशों से, विदेशों से वो लोन ले। तो अब क्या हो रहा है कि जो उसने विदेशों से लोन लिया है उस पर वो पैसा नहीं चुका पा रहा है, या घर से जो अपने लोन लिया है यानी अपने लोगों से जो लोन लिया है सरकार ने, श्रीलंका की सरकार ने, वहाँ से वो लोन चुका नहीं पा रही है, यानी कि ना तो पैसे दे पा रही है ना इंटरेस्ट के पैसे दे पा रही है, तो वहाँ पे वो डिफ़ॉल्ट कर रही है। तो सोवरेन डेट का क्या मतलब होता है, सोवरेन डेट का मतलब होता है वो डेट जो इशू होता है और एक्यूमुलेट होता है बाय एनी गवर्नमेंट। कोई भी ऐसा डेट जो इशू या एक्यूमुलेट हो, यानी कि किसी भी सरकार द्वारा जारी हो या संचित ऋण हो, उसको हम संप्रभु ऋण कहते हैं। Government usually find it easier to borrow and repay in their local currency. अब देखिए कोई भी सरकार है वो चाहेगी कि इसको जो लोन मिले वो उसी की जगह से मिले, यानी कि उसी के देश में मिल जाए तो उसी की करेंसी में मिलेगा, तो उसको रीपे करना हो, यानी उसको अगर हमें भुगतान करना है, उसका वापस देना है, तो वो भी आसान होगा। As they can easily create fresh local currency. अब देखिए उसको देना इसलिए आसान है क्योंकि वहाँ पे सरकार के हाथ में सब चीज़ है, वो खुद लोकल करेंसी छाप देगी वहाँ पे और लोगों को उसका उधार जो है वो दे देगी। लेकिन इससे दिक्कत क्या होगी, इससे बाज़ार में जो पैसे की मात्रा है वो बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से महंगाई बढ़ जाएगी, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। But debt denominated in foreign currency, जैसे कि यूएस डॉलर हो गया, is difficult to repay as one depends on consistent flow of US dollars into the economy. अब देखिए अपने देश में तो आप कर सकते हैं कि अपने देश का ही पैसा आपने उधार से ले रखा है तो उसको आप कर देंगे, ईजिली रीपे कर देंगे। लेकिन आपने अगर किसी दूसरे देश से पैसा ले रखा है, मान लेते हैं आपने यूएस से अगर पैसा लिया है, उधार लिया है, तो आपको उसको उधार यूएस डॉलर में ही चुकाना होगा, और वो आप सब तब चुका पाएंगे जब आप रेगुलरली आपके देश में यूएस डॉलर आ रहे होंगे। लेकिन कोरोना की वजह से जैसे श्रीलंका की इकोनॉमी जो है वो हैवीली डिपेंडेंट थी टूरिज्म पे, यानी कि पर्यटन पे। और जब पर्यटन बिल्कुल ख़त्म हो गया तो वहाँ पर फॉरेन करेंसी के रूप में यूएस डॉलर आने भी क्या हो गए, बंद हो गए। तो Sri Lanka depends heavily on its tourism sector. Sri Lanka tourism sector पर डिपेंड करता है नेसेसरी फॉरेन एक्सचेंज लाने के लिए। सिंस द पेंडेमिक श्रीलंका का जो टूरिज्म सेक्टर है वो बहुत बुरी तरह से हिट हुआ है और वहाँ पे बिल्कुल भी अब टूरिज्म नहीं रहा। तो this in turn has affected the inflow of US dollars into the Sri Lankan economy. तो इस वजह से श्रीलंकन इकोनॉमी में यूएस डॉलर्स आने बंद हो गए, जिसकी वजह से वहाँ पे इतना बड़ा क्राइसिस हो गया कि वो अब डेट से डिफ़ॉल्ट करते जा रहे हैं। तो गवर्नमेंट बोरो करती है मनी को, पैसे को, to finance the various expenses that they can not meet through their regular tax revenue. अब देखिए गवर्नमेंट सरकार जो है वो पैसा बोरो क्यों करती है? देखिए रेगुलर उसके जो काम है वो तो उसको करना ही है, लेकिन कुछ ऐसी स्कीम्स हैं जो लोगों के लिए लेके आनी है जिससे लोगों को बहुत ज़्यादा लाभान्वित होंगे, लोग, लोगों को फ़ायदा होगा। अब ऐसे लोगों को लुभाने के लिए वो क्या करती है, वो कुछ ऐसी स्कीम लाती है जिसके लिए उसको बहुत ज़्यादा पैसे की रिक्वायरमेंट है जो कि उसके पास उस समय अवेलेबल नहीं है। तो वो क्या करती है, वो उधार लेगी, किसी देश से उधार लिया, लोन लिया और कोई स्कीम लॉन्च कर दी। तो इस वजह से क्या होता है कि सरकारों के पास कर्ज भरता रहता है और हमेशा सरकार क्या करती है कि एक देश का कर्ज उतारने के लिए दूसरे देश से कर्ज लेती रहती है। तो ये साइकिल निरंतर चलती रहती है और लगातार वो कर्ज के अंडर रहती हैं। They usually need to pay interest on such debt along with the principal amount. अब देखिए, अब आपने किसी देश से डेट लिया है, उधार लिया है, तो आप उसको चुकाओगे भी और उस पर कुछ इंटरेस्ट भी पेमेंट करोगे। Although many government simply choose to borrow fresh debt to repay existing debt. ज़्यादातर देश क्या करते हैं कि अपने प्रेजेंट डेट को हटाने के लिए, प्रेजेंट उधार को हटाने के लिए नया उधार ले लेते हैं और पिछले वाला में चुका देते हैं। तो ये इस तरह से निरंतर साइकिल चलती रहती है। Historically governments have tended to borrow more money than they could actually repay in order to fund populist spending. अब देखिए क्या होता है कि अगर हम ऐतिहासिक रूपों से देखें तो सरकार ने लोक लुभावन जो खर्च है, यानी कि लोगों को लुभाने के लिए जो खर्च करने के लिए हमेशा अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा ही उधार लिया है। ऐसा दरअसल ज़्यादातर समय पर सरकार देखा गया है कि सरकारों ने ऐसे ही किया है। तो it should also be noted that government can borrow either in their local currency. अब देखिए गवर्नमेंट जो थी अपनी लोकल करेंसी में बोरो कर सकती थी और फॉरेन करेंसी में भी बोरो कर सकती थी, जैसे कि यूएस डॉलर। तो government usually find it easier to borrow and repay in their local currency, तो हमने देखा है ये। और this is known as debt monetization. अब देखिए क्या होता है कि अब गवर्नमेंट क्या करती है कि this is because government with the help of their central bank can easily create fresh local currency to repay debt denominated in the local currency. अब देखिए बात क्या हो रही है कि मान लेते हैं आपने अपने ही बाज़ार में से अगर लोन लिया, अपने ही देश में से लोन लिया लोगों से, तो इससे क्या होगा कि आपको उसी उन्हीं के पैसों में चुकाना है, यानी आपके देश की करेंसी जो है आपको उसी में चुकाना है। तो जब आप उसमें चुकाना है तो आपके पास ये ईजीनेस हो जाती है कि आप अपने रिजर्व बैंक से कहेंगे, अपने सेंट्रल बैंक से कहेंगे कि भाई और नोट छाप दो। तो अगर आप अपने डेट को, अपने कर्ज को जो आपने लोगों से ले रखा है उसको उतारने के लिए और नोट छपवाते हैं और करेंसी प्रिंट करवाते हैं, इसको बोला जाता है डेट मोनेटाइजेशन। यानी कि जो डेट था, जो उधार था, उसका आपने मुद्रीकरण कर दिया है, यानी कि ऋण मुद्रीकरण कर दिया है। तो ये डेट मोनेटाइजेशन जो है ऋण मुद्रीकरण के रूप में जाना जाता है।
तो यूनाइटेड किंगडम ने ये कहा है, देखिए ये एक न्यूज़ कवर हो गई है, ये आता है नेक्स्ट कि यूनाइटेड किंगडम ने कहा है कि जो असाइलम सीकर्स हैं, यानी कि जो शरणार्थी चाहते हैं कि वो यूनाइटेड किंगडम में रुक जाएं, यूनाइटेड किंगडम में रहें, उनको वापस रवांडा भेज दिया जाएगा। कि जो रवांडा गवर्नमेंट से एक एग्रीमेंट साइन किया है कि जो लोग भी इलीगली यूके में एंटर करेंगे उनको रवांडा डिपोर्ट कर दिया जाएगा। फिर ई डी ए आर एक पोर्टल स्पीडअप किया गया है, एक बनाया गया है स्पीडअप करने के लिए एक्सीडेंट कंपनसेशन क्लेम्स, यानी कभी भी जब एक्सीडेंट्स होते हैं तो वहाँ पे अगर हमें कंपनसेशन क्लेम करवाना हो तो उसके लिए ई डी ए आर पोर्टल बनाया गया है ministry of road transport and highways के द्वारा। तो उन्होंने एक पोर्टल बनाया है ई डी ए आर, यानी कि ई डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट। तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट यानी कि विस्तृत दुर्घटना रिपोर्ट के नाम से एक पोर्टल बनाया गया है। तो digitalised detailed accident reports will be uploaded on the portal for easy access. तो आसानी से एक्सेस पाने के लिए एक डिजिटलाइज्ड वे में डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट वहाँ पे प्रोवाइड की जाएंगी। ये जो वेब पोर्टल है इसको आई आर ए डी के साथ लिंक कर दिया गया है, यानी कि इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डेटाबेस के साथ लिंक कर दिया गया है। From I R A D applicants applications to more than ninety percent of the data sets would be pushed directly to the E D R. तो नब्बे परसेंट एप्लीकेशन जो है वो डायरेक्टली ई डी आर के पास चल जाएगा। स्टेक होल्डर्स जैसे कि कौन कौन है, पुलिस है, रोड अथॉरिटी है, हॉस्पिटल है, उनको कहा गया कि आप हर छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जो भी ज़रूरत होगी ई डी आर फॉर्म में वो आप प्रोवाइड करेंगे। Thus E D R would be an extension and e version of I R A D, यानी कि इसका ये एक्सटेंशन है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। इजिप्ट ने कहा है कि वो भारत से गेहूं इंपोर्ट करेगा। देखिए इजिप्ट जो था वो दुनिया में बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है इंपोर्ट पे, गेहूं के इंपोर्ट पे, और वो गेहूं किससे इंपोर्ट करता है, वो यूक्रेन से करता था और रशिया से करता था। लेकिन अभी ये दोनों देश आपस में युद्ध में लग रहे हैं, तो इस वजह से इंपोर्ट एक्सपोर्ट इनका नहीं हो पा रहा है। तो इसलिए इजिप्ट ने इंडिया के साथ कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट साइन किया है कि आप जो है हमें गेहूँ प्रोवाइड करें, तो वो इंडिया प्रोवाइड अब करेगा। नेक्स्ट आती है जी एस थ्री की बात करें तो इंडिया को S four hundred missile system मिल रही है रशिया से, और नेवी ने इंडिजनाइजेशन एफर्ट्स स्टार्ट किया है, यानी कि स्वदेशीकरण के ऊपर उन्होंने जोर दिया है। किसके लिए, वेपन्स पे फोकस करने के लिए और एविएशन आइटम्स पे फोकस करने के लिए। दो हज़ार चौदह में एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था, दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार तीस तक इंडियन नेवी ने, जिसको कहा गया कि इंडियन नेवी इंडियनाइजेशन प्लान दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार तीस। और जो एग्जिस्टिंग अभी जो naval aviation indigenisation road map चल रहा है वो है दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बाईस तक, यानी कि चार साल का एक प्रोजेक्ट है जो इस टाइम पे चल रहा है। अगर हम Prelims की बात करें तो Prelims के कुछ फैक्ट्स देखें तो बी आर अंबेडकर की जो बर्थ एनिवर्सरी थी ऑफ फोर्टीन ऑफ APRIL, तो मिस्टर मोदी ने इनॉग्रेट किया है, यानी कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है museum to former prime ministers built at Teen Murti estate in Delhi. तो जो दिल्ली में तीन मूर्ति स्टेट है, तीन मूर्ति भवन है, वहाँ पे जो पहले जवाहरलाल नेहरू को दिया गया था वहाँ पे सभी प्राइम मिनिस्टर्स का एक म्यूज़ियम बनाया गया है, जिसके, जिसमें सभी प्राइम मिनिस्टर्स के बारे में, उनकी जीवनी के बारे में वहाँ पे बताया जाएगा। तो जो नृपेंद्र मिश्रा हैं वो चेयरमैन बनाए गए हैं एन एम एम एल के, यानी कि नेहरू मेमोरियल म्यूज़ियम और लाइब्रेरी के, जहाँ पे ये बनाया जाएगा। रशिया जो है, देखिए रशिया जो है वो पोलैंड और लिथुआनिया के पास नहीं है, लेकिन रशिया का वहाँ पे एक एक्सक्लेव है कैलिनिनग्राड। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो कैलिनिनग्राड है वो रशिया की टेरिटरी है और वो पोलैंड और लिथुआनिया से लगी हुई है। तो इससे क्या फैसिलिटी मिलती है कि रशिया वहाँ पर भी अपनी मिलिट्री डिप्लॉय कर सकता है। क्यों? क्योंकि वो ज़मीन तो रशिया की ही है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। बिहार ने एक यूनेस्को टैग मांगा है साइक्लोपियन वॉल के लिए। ये चालीस किलोमीटर लंबी एक वॉल है जो ढाई हज़ार साल पुरानी है और राजगीर को बचाने के लिए दुश्मनों से बनाई गई थी थर्ड सेंचुरी बीसी में, यानी कि आज आप समझ सकते हैं कि करीब करीब तेईस सौ चौबीस सौ साल पहले की बात है ये। जेरूसलम का अल अक्सा मॉस्क बहुत ज़्यादा फेमस है कि ये जो अल अक्सा मॉस्क है ये कहाँ पे है? ये जेरूसलम में है। तो जो अल अक्सा कंपाउंड है atop the old city plateau of East Jerusalem which was captured by Israel in the 1967 war. तो ये जो मॉस्क था ये 1967 वॉर में इसराइलियों ने इसको कब्जा लिया था and is known to Muslims as a as Al Haram Al Sharif. तो अल हरम बोल दो इसको कि अल हरम और अल शरीफ कहा जाता है इसको, और द नोबल सेंचुरी कहा जाता है, and to the Jews as Temple Mount. तो ज्यूज उसको टेम्पल माउंट कहते हैं। बेलूर का एक हिस्टोरिक चेना चेनाकेशवा टेम्पल है, वो स्ट्राइक कर रहा है नोट ऑफ हारमोनी। तो इंपॉर्टेंट बात है कि चेनाकेश्वर टेम्पल कहाँ पे है, तो ये बेलूर कर्नाटका में है। चलिए that's all for sixteen and seventeen of April. तो ये करंट अफेयर्स आप कवर करते चलिएगा। अगर आपको कोई भी दिक्कत हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या मुझसे seven double six five eight zero double four two one पर कॉल मैसेज करके पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.